अरे बड़ा सही टेम से आया मोदी जी मैं बिल्कुल घणा तैयार करी रहे हो तुम जल्दी कर दो तैयार कर दो आज तुम तैयार करी रहे हो जल्दी तैयार कर दो ये मटका अरे ऐसे कैसे ले जाओगी अखलेस इस मटके को सुबे से ही आ गया हो बिल्कुल सूरज भी नहीं निकला तो तभी आ गया हो मैं आकर मोदी जी को उठाया उनसे मटी बन भाई और फिर ये घड़ा बन भा रहा हूँ ये मेरा घड़ा है समझे उमें नहीं मिल सकता अरे कैसी बात कर रहे हो मुझे नहीं मिल सकता कैसे नहीं मिल सकता अरे पास दिन हो गए मोदी जी से कह हुए पास दिन से बार बार फोन भी कर रहा हूँ मैं ये मटका मेरा है मुझे मिलेगा चाहे मोदी जी से पूच लो क्यों मोदी जी बताओ अरे लड़ो मत लड़ो मत बिल्कुल दोनों की सही है किसी की भी घलत नहीं है। अखलेश मुझसे पास दिन से कहा है कि मतका मटका बना दो मेरे पास ही नहीं था इतना काम में भी जीता और रही बाद योगी जी की इन्होंने सुवए आकर मुझे उठा या है। शूरज भी नहीं निकला था तभी उठा दिया और यह घणा बन बन रहा हैं, मोधी जी घड़ा मुझे मिलेगा, समझे, मैं सुभे से या कर बैट गया हूँ, मैंने तुम्हारा मत्टी बनाने में हाथ भी लगवाया है, घड़ा मुझी को मिलेगा, अरे योगी जी अपनी ताकत का जोर तो दिखा हो मत यहां पर, तुम सु इसके बाद एक गणा और तयार करूँगा मैं जब दोनों गड़े तयार हो जाएंगे तो दोनों को एक एक दे दूँगा मैं फिलाल किसी को एक भी गणा नहीं दूँगा चलो अब जाओ अपने घर हमारी वीडियो लोग देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं और भाई लोगों वीडियो कैसी लगी अच्छी लगी हो तो लाइक करें सियर करें सब्सक्राइब करें कजब बेजिती हैं ऐसी कोई बेजिती करता है क्या ये बताओं आइसी दावबत हमने आज तक नहीं खाई केच्रीवा, जैसे तुमने हमारी दावद की हैं, ऐसी दावद तो हमारी हमें साने भी नहीं की थी, उन्होंने कम से कम नमक और रोटी तो खिला दी धी हमें, अरे तुमने तो हमारे सामने खाली प्लेट रख दी और साम नहीं करेंगे अरे इसमें बेजिती की कोई बात नहीं है मोधी जी कोई भी बात नहीं है बेजिती की तुम्हारी नजेर में बेजिती है समझे बैसे कोई बात नहीं है ऐसा हुआ एक ही भगाउना तयार हुआ था मटर पुलाओ का वो हमने अपने सामने निकाल लिया हमिस्सा के सामने और योगी जी के सामने और मैंने अपने सामने तुम दोनों रहे गए दूसरा भगाउना आरा ताजा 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 तैयार होकर उसमें से खा ले ना तुम नहीं केजरी बाले ऐसी बात नहीं चलेगी तुमारी बिल्कुल भी नहीं चलेगी जो बात चलेगी जो नही चलेगी है बिल्कुल नहीं चलेगी अरे तुम दो भागोने तयार कर लेते तभी खाना निकालते एक भागोना तयार हुआ तभी तुमने खाना क्यों निकाल लिया तुमने अपने अपने सामने निकाल लिया हम रहे गए बात तो गलत है अखलेस मैं तुम्हारी बात का कुल मच्चन को अरे तुम ठूंस रहे हो खाना और हम ऐसी खाली वैटे मजा रहा हो खाना नहीं खाऊंगा ऐसी दापत मुझे पसंद नहीं आई अरे खाना जो घिलाया नहीं गेजरी वालने बाहिं लोगो तुम ही चैनल को सब्सक्राइब कर दो कर दो बाहिं कर दो क्या मजा है वाई क्या मजा है तुमारे गोल गप्पे में मजा आ गया मोदी जी अरे गोल गप्पे के पानी में ये कौन सा पानी डालते हो मोदी जी हमें भी बता दे कौन से मसाले डालते हो इसमें मुझे तो इस दुनिया के ये मसाले लगते नहीं मुझे ऐसा लगता है ये दूसरी दुनिया की मसाले है, ऐसा लग रहा है, तुम्हारे हाथ चुंगलू, ओ, क्या टेस्ट है, मोदी जी, अगले वाले गोल कप्पे में जरा खटे के साथ मीठी चरणी भी मिक्स कर देना, थोड़ा खटे जादा हो गया, अरे अगले मेरे गोल कप्पे के पानी में जो म मशूर है, अरे मोदी जी, तुम्हारे गोल कप्पे मशूर तो है, लेकिन हम भी लाइन में खटे हैं, हमें कब से तुमने आत्में प्याली दे के खड़ा कर दिया, हमें भी दे तो, अरे हमें साभी खटे हैं, इंतिजार कर रहा है, तुम अखलेस कोई खिला रही हो, हमें कोई दुस्मनी की कोई बाद नहीं मेरा एक रूम है एक यह खर सबको एक देते रहा हूं और भूल जाओं गिंती के किस को कितने खिला अगला वाला जीरे वाले पानी के देना वो जीरे वाला पानी मिला देना उसका टेस्ट बहुत बढ़िया लगता तुमारा दे देना अगले वह खाइन के लियर डे वाले पानी के जीरे वाला पानी के खिलाता हूँ आज़ी जीरे वाला पानी के देना और नहीं लोगों मेरे गोलगपों का फिर्चार कर दो वीडियो को लाइक कर दो और सब्सक्राइब कर दो जरूर करो कि मत जाओ योगी जी मत जाओ वारे तुम यहां पर रहते थे तो गाऊ रहा रहा रहता था तीसेट भी तुम देखो हरी हरी पहने. बहुत मजा आता था तुम रहते- यहां पर कितनी मिहनत चुटाइआ जाता है घर का और तुम अपना पूरा सामान इस मोदी कबारी वाले को दिये जा रहे हो अरे अपना सामान मत बेचो और अखलेस जाना ही पढ़ ला है मजबूरी है यहां पर दिल भर गया बिलकुल लोगों ने जीने नहीं दिया इस गाउं में मुझे इसलिए जाना पड़ा और अखलेस सामान बेचना ही पढ़े गा यहां से इतने सामन कहां ले जाऊंगा यह मोदी कबारी वाले को दिये जा रहा हुँ सारा सामन अरे मोदी जी यह सिलेंडर और मेरे हाथ में जो लेंप है इसका सही पैसे लगाओ तुमने बाकी सामान तो कुर्सी उर्सी तो मेरी बहुत सस्ती लगाई है तो यह भी ले लो पंका भी है देखो आंडी भी है योगी जी जादा बाते तो बनाओ मत मैंने तुम्हारा सामान सबसे दो रुपे महेंगा लिया है समझे सबसे दो रुपे महेंगा मैं सबका सस्ता लगाता हूं लेकिन तुम गाओं छोड़के जा रहे हैं तो थोड़ा सही रैल लगा दूँ तुम्हारे लेंप के लगेंगे इतना सस्ता लगा रहे हो इतना सस्ता कोई सामान लगाता है अरे भही ये कमान है कमान कमान के रेट से लगता है अगर देना हो दो नहीं तो मैं जा रहा हूं मोदी जी मैं कितनी बार काई चुको आँ अपना उस्तरा बदल दो उस्तरा बदल दो पांच बार काट चुके हो तो मुझे आज सेविंग करते करते समझे जब भी सेविंग करवाने आता हूं दस बार कार देते हो तुम मेरे अरे मैं तुमारा रेगुलर कस्टूमर हूं फिर भी तुम उस्तरा नहीं बदलते हो सेविंग के हजार रुपए लेते हो समझे अरे बेरे बाल भी कटना है अभी जल्दी सेविंग करो और फिर बाल काटो मेरे अरे अगनेस उस्तरा तुम नहीं बदलूँगा मैं उस्तरा कती नहीं बदलूँगा ये मेरे पर दादा का उस्तरा है समझे इसी से वो काम करते थे उसके बाद मेरे दादा ने काम किया फिर मेरे पापा ने काम किया अम मैं काम करना हूं इससे उस्तरा नहीं बदलूँगा इससे तुमारे 1000 बार कटे या 100 बार कटे मैं उस तरह नहीं बदलूँगा और रही बाद तुमारे बाल काटनेगी पहली बाद तुम टोपी उतारो ऐसा कौन करता है जब भी बाल कटबाते हो टोपी नहीं उतारते हो तुम तुम कहते हों कि बिना टोपी उतारे उतारे मेरे बाल काटो अरे तुम पीजे पीजे के बाल कटबा लेते हो बीज में तुमारे बाल बहुत बड़े हो गाए टोपी के अंदर दबे हुए हैं जो दिख नहीं रहे ये बताओं कभी टोपी उतर वांगे तो बाल कटवाओ अरे मोधी जी ये टोपी नहीं उतरेगी ये टोपी मेरी सान है टोपी के चार उतर बाल काड़ दो लेकिन अंदर के बाल नहीं कटेंगे टोपी नहीं उतरेगी अरे अंगलेस टोपी नहीं उतारोगे तो टोपी के बाल इतने बढ़ जाएंगे इतने बढ़ जाएंगे कि आस्मान जूजाएंगे ये टोपी अपने आप आस्मान पे पहुंच जाएंगे अंदर के बाल बढ़ते बढ़ते जैसे पेल बढ़ता है अरे अंदर के बाल कटव एक बांट टोपी उतरबालो इसमें कोई तुम्हारी सान हेटी नहीं हो जाएगी